हनुमान बेनीवाल द्वारा उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ के बारे में की गई टिप्पणी को नागौर की भाजपा प्रत्याशी ज्योति मिर्धा ने निंदनीय बताया है। ज्योति मिर्धा ने हाल की उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ की जाट समाज से आते हैं, जो सबके सम्मानीय है। ऐसे व्यक्ति का अपमान करना हनुमान बेनीवाल की मानसिकता को दर्शाता है। आपको बता दें कि ज्योति मिर्धा आज डिडवाना में चुनावी दौरे पर थी। इस दौरान उन्होंने कहा कि हनुमान बेनीवाल अपने आप को जाट समाज का ठेकेदार समझते हैं और समाज के ही बड़े और वरिष्ठ लोगों के खिलाफ गलत आरोप लगा रहे हैं। हनुमान बेनीवाल ने समाज के अध्यक्ष राजा राम मील, एम एल लाठर और संवैधानिक पद पर बैठे जाट समाज के सम्मानीय उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ के बारे में भी ऐसी टिप्पणियां की हैं जो शोभा नहीं देती है। धनखड़ साहब अपने पहले सड़कों पर और फिर कोर्ट में जाटों के आरक्षण की लड़ाई लड़ी है और अगर हनुमान बेनीवाल उन्हीं को नहीं बख्शते तो फिर अपने आप को समाज का मसीहा कैसे बता सकते हैं। ज्योति मिर्धा ने कहा कि चाहे एससी एसटी वर्ग के लोग हो, चाहे जाट समाज के लोग हो, उनमें अब जागृति आने लगी है और वह हनुमान बेनीवाल की नीति को समझने लगे हैं।
ये हनुमान बेनीवाल जी हनुमान बेनीवाल जी ज़्यादा अपने आप को समाज का ठेकेदार बताते हैं और आज जब समाज के लोग उनके विरोध में बोलने लग रहे हैं और दूसरी पार्टी को हमारे को समर्थन दे रहे हैं तो उसके ऊपर वो आरोप लगा रहे हैं, चाहे वो राजा राम मील हों, चाहे वो लाठर साहब हों। और यहाँ तक कि उन्होंने तो संवैधानिक पद पे बैठे हमारे समाज से आते हैं और बहुत आदरणीय है। धनखड़ साहब के भी विरोध में उन्होंने इस तरीके की टिप्पणियाँ की है जो शोभा नहीं देती। धनखड़ साहब ने पहले सड़कों पे और उसके बाद कोर्ट के अंदर जाटों के आरक्षण की जो लड़ाई थी उसको लड़ा था, और अगर वो उन्हीं को नहीं बख्शते रहे तो मुझे समझ में नहीं आता कि वो समाज के अपने आप को कैसे बता सकते हैं कि भाई मैं जाट समाज के लिए विशेष तौर से काम करता हूँ। ये लोगों को, चाहे एस सी एस टी के वर्ग के लोग हों चाहे जाट समाज के लोग हों, उनमें जागृति आने लग रही है और इससे वो बरगला करके ऐसे अनर्गल बयानबाजी कर रहे हैं।